कई पक्ते लिये थे उसे उस पे जो है चना की दार गरम पानी में उसे उबाला उबालने के बाद फिर उसे काटा और हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप तो दोस्टो तो दोस्टो मेरे आपके फेस्बुक पेज और यूटूब चैनल पे स्वाधिश्ट है भाई जिसका नाम है उस फेस्बुक पेजड़िज़ पे एक वीडियो पे कमेंट किया था कि भाई जो है अरोहि के पत्ते का पतारा बना कर दिखाएएगा तो दोस्तो ये रहा अरोहिके पत्ते का पतारा और दिखाता हूँ कि फिक बाबी मानिक क्या किया, तो दोस्तों इसे बनाने के लिए मेरी बाबी मानिक क्या किया। सबसे पहले जो है अरूई के पत्ते को कई पत्ते लिये थे उसे उस पे चना की डाल, और औरत कि डाल और चावल वगरा जो भी हल्दी वगरा लेसुन वगरा सारे मसाले वगरा मिला करके उस पे एक पत्ट पे लयप लगाया पिर दूसरा पाता पिर घर करकले एक दूसरे पे ल कर लगाकर शावार्ति में नफ दोस्तों मैंने कई बनाते हो यह नहीं देखाता आज पहली क्लास किसे जो है करहाय में सर्सो के तेल में इसे फस्स क्लास जो है चाना गया है और कितनी बढ़िया इसकी खुस्बू भी लग रही है देखा न आप लो एंग अब अब किस चीज की है किस चीज की है चटनी बनाया है अपना किसी चीज का चब तमाटा माटा समझ में मिला हुआ लग रहा है यह देखिए बढ़िया आप हम क्या करेंगे इसको ऐसे सस्पहले लिया आपके सामने यह देखिए लिया और यह डीप किया इसमें यह पनिया इसमे लगाया लेप और खाऊं यह स्री बिजय जयसवाज जी के लिए मैंने वीडियो बनाया है प्लीज आप लोग इसे लाइक करें और सेयर करें जरूर करें दोस्तों आपका यह लाइक सेयर ही हमें प्रेरीद करता है वीडियो बनाने के लिए यदि आप मेरे इस वीडियो को यूटूब पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नौटिफिकेशन बेल को प्रेस करना न बोलें और फेस्बुक पे देख रहे हैं तो प्लीज मेरे फेस्बुक पेज को लाइक करें और फालो करें तो और हाँ विजय जी यह वीडियो इस्पेशली मैंने आपके लिए बनाया है तो प्लीज हाँ इसे लाइक करें और शेयर करें हमें बड़ी खुशी होगी इश्वार आपकी सब मनो कामना पूरी करें अब हम टेस्ट करते हैं क्या बढ़ें टेस्ट है सारे मसाले बने हैं बोलने दोस्तों इसे इसे क्या कहेंगे सारे जो इसमें कुरकुरा पन भी है मुलायम भी है सब कुछ है तो अब इसको मैं क्या नाम दूँगा अरोई का पत्ता स्वाधिष्ट है भाई तो आप लोग भी मेरे साथ बोलिए स्वाधिष्ट है भाई और आप लोग भी घर पर ट्राई कीजिए बड़ा मज़ा आता है खाने में एक बार फिर से स्वाधिष्ट है भाई तो दोस्तों फिर मैं आप से मिलता हूँ अगली वीडियो में नए स्वाध के साथ कब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त बाई बाई